लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष और जमुई सांसद Chirag Paswan. Chirag Paswan bihar के राजनीति के सबसे बड़े धुरंधर माने जा रहे हैं साथियों। बता दें, तेजस्वी यादव के बाद दूसरा नाम Chirag Paswan है और Chirag Paswan ने 2019 के लोकसभा चुनाव में nda के तरफ से बिहार में स्टार प्रचारक की भूमिका निभा रहे थे, लेकिन Chirag Paswan nda से 2020 में अलग हुए। Chirag Paswan ने बिहार के विधानसभा चुनाव अकेले लड़ने का फैसला किया, लेकिन पार्टी के कुछ नेताओं ने Chirag Paswan से नाराजगी जताई। इसके बाद Chirag Paswan की पार्टी टूटी और टूटने के बाद Chirag Paswan का बिहार में जन समर्थन इतनी ज़बरदस्त तरीका से मिला। आशीर्वाद यात्रा में आप वो तस्वीरों के माध्यम से देख सकते हैं कि Chirag Paswan की बिहार के राजनीति में कितनी पॉपुलैरिटी बढ़ गई है। लेकिन Chirag Paswan कब चर्चे में आते हैं? जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के कार्यक्रम में औरंगाबाद शामिल नहीं होते हैं। साथियों, बता दें कि Chirag Paswan का नीतीश कुमार से सबसे बड़ा राजनीतिक दुश्मनी है और पशुपति पारस जिस तरीके से पार्टी को दो गुट में बांटे, खंडित किए पशुपति पारस ने, इसको लेकर Chirag Paswan की नाराजगी सबसे ज़्यादा है। लेकिन क्या Chirag Paswan अपना पाला बदलने की भी चर्चा में हैं? बता दें कि Chirag Paswan अभी nda के हिस्सा हैं और nda में Chirag Paswan का अभी तक से कोई भी सीट शेयरिंग क्लियर नहीं हुआ। साथियों, बता दें कि जेपी नड्डा और अमित शाह से Chirag Paswan की कई बार वार्तालाप होगी, लेकिन अभी तक से सीट क्लियर नहीं हुआ। साथियों, बता दें कि Chirag Paswan का लालू प्रसाद यादव जी का भी ऑफर आया था। Chirag Paswan को 12 लोकसभा सीट का ऑफर मिला था। यह सूत्रों के हवाले से सबसे बड़ी खबर है साथियों। लेकिन Chirag Paswan अभी तक से लालू प्रसाद यादव की तरफ मुड़कर नहीं गए। लेकिन क्या हो सकता है कि Chirag Paswan, Tejashwi Yadav और एक साथ आ सकते हैं? ये सबसे बड़ी चिंता का विषय बना हुआ है कि Chirag Paswan और Tejashwi Yadav इस 2024 के लोकसभा चुनाव में एक मंच पर दिखने की संभावना सबसे ज़्यादा बढ़ गई है। साथियों, बता दें कि Chirag Paswan और युवा हैं, Tejashwi Yadav भी युवा हैं। जब दो युवा एक साथ होंगे तो बिहार की राजनीति का दशा और दिशा बदल जाएगा। साथियों, बता दें कि Chirag Paswan के सबसे अच्छे दोस्त हैं Tejashwi Yadav. Rahul Gandhi से भी Chirag Paswan के दोस्ती को बलि भरी जाती है। लेकिन क्या Chirag Paswan अभी तक से nda में बने रहेंगे, कब तक बने रहेंगे, ये देखने वाली बातें हैं कि Chirag Paswan को कब तक सीट क्लियर होता है, कितनी होता है, ये देखने वाली बातें हैं। लेकिन Chirag Paswan की nda गठबंधन में पूरी तरीके से नाराजगी दिख रही साथियों। तो अभी के लिए इतना ही। जय हिंद, जय बिहार।